तो स्टूडेंट का कहना है कि how to study income tax, तो जो इनकम टैक्स है वो कैसे पढ़े हम? सर आपकी क्लासेस मैं लेने में लेट हो गया, ज्वाइन मैंने लेट किया, तो कैसे पढ़े? मैं इसको बता दूं एक बार आपको। देखिए, इनकम टैक्स के जो यूनिट को छोड़ते हैं हम चैप्टर वाइज चलें तो फर्स्ट चैप्टर हमारा है इनकम टैक्स में, दैट इज इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन जो चैप्टर आपको पहले करना है उसी सीक्वेंस में मैं यहाँ पे नंबरिंग लिखता जाऊंगा और इसी सीक्वेंस में आपको आगे बढ़ना है। ऐसा नहीं कि डायरेक्टली जो मैंने न्यू चैप्टर स्टार्ट किया है उसी के आपको पढ़ना है। अब आगे आते हैं नंबर टू। नंबर टू है आपका residential status. Number three chapter है जो वो आपका आता है इनकम फ्रॉम, वैसे तो अलग-अलग बुक में एग्जेम्प्टेड इनकम है, income from house property. Number चार पे जो है दैट इज सैलरी। हम अभी तक लाइव क्लास में यहीं तक पहुंचे हैं और हमारी बात करें प्रीवियस चैप्टर जितने भी हैं जो बच गए या आने वाले चैप्टर, वो प्री रिकॉर्डेड में डला हुआ है, उसमें कोई ज़्यादा अमेंडमेंट है ही नहीं, ना के बराबर है, वो आप इंटरनल के लिए पढ़ भी सकते हैं। तो सर हमारे पास जो बच्चे ज्वाइन हो रहे हैं इसके बाद के जो चैप्टर है लिखने का फायदा नहीं है कि जैसे कि कैपिटल गेन हो गया, जैसे कि आपका अगर मैं आगे बात करता हूं लिख देता हूं, अगला चैप्टर होगा हमारा सर कैपिटल गेन, उससे अगला चैप्टर होगा हमारा सर डिडक्शन, उससे अगला चैप्टर होगा sir PGBP, profit gain business and profession, उससे अगला चैप्टर होगा मेरा set off and carry forward, यानी टाइम टेबल में दे रखा है, बाकी मैं सारे चैप्टर से लिख दूं। इसके बाद होगा क्लबिंग, क्लबिंग ऑफ इनकम, इसके बाद होगा एग्रीकल्चर इनकम, इसके बाद होगा इंडिविजुअल असेसमेंट, इसके बाद होगा पार्टनरशिप फर्म। तो कुछ ये चैप्टर्स हैं जो हमें करने होंगे। तो इसको ध्यान रखते हुए मैं आप सभी स्टूडेंट को एक बात बताना चाहूँगा कि जितने भी आपको ये चैप्टर दिख रहे हैं, तो ये तो अभी मैंने नहीं कराए, लेकिन जो बच्चा सेल्फ पढ़ रहा हो चाहे कैसे भी कर रहा हो, तो उनको कैसे कैसे पढ़ना चाहिए मैं टिक कर देता हूँ। सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन मस्ट है, इसके बिना आप आगे बढ़ ही नहीं सकते। हाँ, रेजिडेंशियल स्टेटस स्किप करके आप हाउस प्रॉपर्टी पे आ सकते हो, तो ये मस्ट है आपका। इसके बाद बात करते हैं, फिर आपको ये पढ़ना चाहिए, फिर ये पढ़ना चाहिए, इसको स्किप करके यहाँ भी आ सकते हो। सैलरी, हाँ, इन दोनों को स्किप करके इंट्रोडक्शन के बाद सीधा सैलरी में भी आ सकते हो। फिर कैपिटल गेन पढ़ना है, फिर आपको डिडक्शन पढ़ना है, डिडक्शन के बाद आप थोड़ा सा set off and carry forward पढ़िए, फिर आप क्लबिंग पढ़ लीजिए, उसके बाद फिर आप पीजीबीपी पे आइए, फिर इंडिविजुअल एग्रीकल्चर और ये इस तरीके से जितने चैप्टर मैंने आपको बता दिए हैं जो मैं चल रहा हूं। तो लेकिन ये जो मैं लाइव क्लासेस में ले रहा हूं, बच्चे इसमें आए, इंट्रोडक्शन करें, डायरेक्ट सैलरी में आ सकते हैं, वो भी स्टार्टिंग से, सैलरी के बीच में नहीं। इंट्रोडक्शन करें, डायरेक्टली हाउस प्रॉपर्टी के चैप्टर क्वेश्चंस को स्टार्ट मतलब कि पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं। ये रहेगा सही तरीका आपका अप्रोच पढ़ने का।